Hello friends, welcome to Seekh Vidya YouTube channel. आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ उसका नाम है borrowed features of Indian constitution, यानी कि कुछ फीचर्स लिए गए थे indian constitution को बनाने के लिए दूसरी कंट्रीज़ के constitution से। आपको पता ही है भारत का जो संविधान बना था वो 26 जनवरी 1950 में बनाया गया था और डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा ये बना था। तो ज़्यादा बात ना करता हुआ सीधी बात पर अब आते हैं टॉपिक पर। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टैटिक जीके का, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। और आज मैं इस टॉपिक को स्टार्ट कराने के बाद आपको साइड बाय साइड ये बताता चलूँगा कैसे आप कंट्रीज़ और उनसे जो लिए हुए फीचर्स हैं उनको याद कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया से हमने तीन फीचर्स लिए अपने constitution में, भारत के संविधान में, और वो क्या क्या हैं? Preamble language, trade and commerce and concurrent list, जिसको हिंदी में बोला जाता है प्रस्तावना की भाषा, प्रियम्बल लैंग्वेज, ट्रेड और कॉमर्स आपको पता ही है, व्यापार और एवं वाणिज्य, और कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि संयुक्त सूची। अब इसको याद करने का सिंपल सा तरीका है, कुछ नहीं करना आपने। ऑस्ट्रेलिया में देखिए दो चीज़ें तो ऑस्ट्रेलिया के नाम में ही आ रही हैं, एक तो ट्रे और एक एल, ठीक है। आपने क्या करना है, ट्रेल जो ये वर्ड है इससे दो चीज़ें आपको याद हो जाएगी। ऑस्ट्रेलिया में ये जो ट्रेल वर्ड आ रहा है ना, जैसे ट्रेड और कॉमर्स आपको ट्रे से याद हो गई, टी आर ए, और एल से आएगा आपको लैंग्वेज, यानी कि प्रियम्बल की जो लैंग्वेज है वो आप ऑस्ट्रेलिया वर्ड पढ़ते ही आपको याद हो जाएगा कि दो फीचर तो ऑस्ट्रेलिया से ये वाले लिए हुए हैं। और तीसरा आपको याद करना है कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट को आप इस तरह से याद कर सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया जो है एक कॉन्टिनेंट भी है, एक महाद्वीप भी है, है ना। ये सारी जो कंट्रीज़ हैं इसमें ऑस्ट्रेलिया जो है एक वो महाद्वीप है। तो ऑस्ट्रेलिया आ जाए तो आपको याद रखना है कॉन्टिनेंट, और कॉन्टिनेंट से याद हो जाएगा आपको अगर आप रिलेट कराएंगे तो कॉन्करेंट लिस्ट, जिसको बोला जाता है हिंदी में संयुक्त सूची। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। अगली जो कंट्री है वो है फ्रांस, और फ्रांस से जो indian constitution में फीचर लिया हुआ है वो है ideas of liberty, equality and fraternity. और इसको याद करने की जो ट्रिक है वो सिंपल सी है, आपको याद करना है सिंपल फ्री लाइफ। फ्री से बन गया फ्रांस, ठीक है, इसको आपस में आप रिलेट कराइए। और एल आई से बना लिबर्टी, एफ से बना फ्रेटर्निटी और ई से बना इक्वालिटी, ठीक है। आपको फ्रांस से बस याद रखना है फ्री लाइफ, और आपको याद हो जाएगा कि कौन सा फीचर जो है indian constitution में फ्रांस से लिया गया है। फिर अब आगे बढ़ते हैं, जर्मनी की बात करते हैं। तो आपातकालीन प्रावधान लिए गए हैं जर्मनी के constitution से, और आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन। तो आप इसको कैसे रिलेट कराएंगे? हिटलर जो था डिक्टेटर था जर्मनी का, और उसने <clears throat> इमरजेंसी की सिचुएशन पैदा कर दी थी। आपको पता ही है, जो वो चाहता था वो करे जा रहा था। कितने सारे यहूदियों को उसने मौत के घाट उतार दिया था।
तो वहाँ पर क्या थी, इमरजेंसी की सिचुएशन लग गई थी, ठीक है। दोनों में इमरजेंसी बात हो रही है, इमरजेंसी में जो है मौलिक अधिकारों को छीना गया है यहाँ पर। तो जब भी इमरजेंसी का पूछा जाए तो आपने जर्मनी को जो है टिक करना है, सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये याद हो गए होंगे तीनों के तीनों आपको अच्छी तरह। उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं South Africa, procedure for amendment of constitution, यानी कि संविधान संशोधन प्रक्रिया। संविधान में संशोधन होते रहते हैं, चेंजेस होते रहते हैं, तो वो वाली प्रक्रिया हमने साउथ अफ्रीका से ली है। और दूसरा है इलेक्शन ऑफ राज्यसभा मेंबर्स, राज्यसभा में जितने भी लोग होते हैं उनका इलेक्शन की जो प्रक्रिया होती है उसका तरीका हमने साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, ठीक है। तो ये आप याद करने का तरीका क्या है, आपको बताइए। साउथ अफ्रीका के पहले जो ब्लैक प्रेसिडेंट थे वो नेल्सन मंडेला थे, ठीक है। उससे पहले अंग्रेज़ों का वहाँ पे राज चल रहा था, अंग्रेज़ अपने हिसाब से कॉन्स्टिट्यूशन को चला रहे थे। पर जैसे ही साउथ अफ्रीकन प्रेसिडेंट एक ब्लैक आदमी बना तो वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हुए होंगे, कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस आए होंगे। तो जब भी कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज आए तो आपको याद करना है कि एक ब्लैक व्यक्ति साउथ अफ्रीका का प्रेसिडेंट बना और उसने अमेंडमेंट करे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, जिससे आपको ये याद हो जाएगा कि अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है साउथ अफ्रीका से रिलेट करता है। और दूसरी रही बात ये कि इलेक्शन ऑफ राज्यसभा मेंबर्स, अब वहाँ पर अपर हाउस भी बना होगा, अगर नया प्रेसिडेंट बना है तो एक अपर हाउस भी बना होगा और उसमें इलेक्शन हुए होंगे, तो इन दोनों को आपको रिलेट कराना है साउथ अफ्रीका से, ठीक है। आपको साउथ अफ्रीका से नेल्सन मंडेला जो हम वहाँ के पहले प्रेसिडेंट थे उनको याद करना है, और उस दौरान क्या हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज हुए होंगे उनके और इलेक्शन हुए थे अपर हाउस के, यानी कि राज्यसभा मेंबर्स जो हैं वो चेंज हुए होंगे, उनके इलेक्शन हुए होंगे, ठीक। इससे अब आगे बढ़ते हैं, जापान की बात करते हैं। जापान के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है, concept of procedure established by law, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अब मैं आपको बता दूं, आर्टिकल 21 की ओर लेके चलता हूं मैं आपको, जो कि है विधि द्वारा स्थापित किसी व्यक्ति को उसके अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता, ठीक है। जो उसको अधिकार दिए गए हैं, राइट टू लाइफ जो दिया गया है, उससे उसे वंचित नहीं किया जा सकता। तो ये आर्टिकल 21 है। अब आर्टिकल 21 क्या है, right to life and right to personal liberty, ठीक है। लाइफ की बात हो रही है, उसके हकों की बात बात हो रही है, उसके अधिकारों की बात हो रही है। तो लाइफ की बात आप जैसे ही ये पढ़ेंगे ना, प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ, तो अधिकार किसका है, लाइफ का है। Article 21 right to life, life को हिंदी में क्या बोलेंगे, जान बोलेंगे, ठीक है। तो जापान को आप रिलेट करिए लाइफ से, और लाइफ का मतलब क्या है, जान, ठीक है। जान से बन गया जापान, और आपको पता चल जाएगा आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ, और इससे आपको ये याद हो जाएगा विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक है। जो ये फीचर लिया गया है वो जापान से लिया गया है, ठीक। इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, बहुत आसान है। फिर अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे हम रशिया की, और रशिया से जो फीचर्स ले गए हैं वो है फाइव ईयर प्लान्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़। ठीक, तो इसको याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक है, मैं आपको बता दूं कि दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं, पहला व्यक्ति बोल रहा है कि यार सेविंग करनी है, दूसरा व्यक्ति कहता है तू ज़्यादा जल्दी मत कर, पाँच साल की एफडी करा ले। ठीक है, रशिया से बन गया रश, फाइव ईयर से फाइव ईयर बनेगा, और फंडामेंटल ड्यूटीज़ का बनाना है आपको एफडी, जैसे कि फाइव ईयर एफडी। ठीक, रशिया का मतलब, रश का मतलब होता है जल्दबाजी। ठीक है, जल्दबाजी मत कर, रश मत कर, पाँच साल की एफडी करा ले। ठीक, पाँच साल की एफडी आप याद रखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि रशिया से हमने क्या लिया है, पाँच ईयर प्लान, पंचवर्षीय योजनाएं और मौलिक कर्तव्य। ठीक, एफडी है यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ है। ठीक है, फिर अब आगे बढ़ते हैं, आयरलैंड की बात करते हैं। आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने जो लिया है, अब आयरलैंड जो शब्द है इसको आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे आर आ रहा है, ई एल आ रहा है और डी आ रहा है। इनको तीनों को हमें देखते हुए चलना है और इसी से हमारे को ये तीनों फीचर याद होंगे। पहला फीचर क्या है, nomination of Rajya Sabha members by president, यानी कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा सदस्यों का नामांकन। आपको पता ही है प्रेसिडेंट जो है बारह लोगों को नॉमिनेट करते हैं राज्यसभा के मेंबर के लिए, और ये वही है पहला जो फीचर है। दूसरा है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के इलेक्शंस यानी कि राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया। और तीसरा है directive principles of state policy, राज्य के नीति निदेशक तत्व, जिसको डीपीएसपी भी कहा जाता है। ये तीन चीज़ें आपको याद कैसे करनी है, देखिए पहले तो आ रहा है आयर में, मैंने बताया आपको आर को याद करना है, ई एल को याद करना है और डी को याद करना है। आर से बनेगा नॉमिनेशंस ऑफ राज्यसभा मेंबर्स। ठीक है, आयरलैंड को आप जो है पहले प्रेसिडेंट से रिलेट कराइएगा, आयरलैंड जो है प्रेसिडेंट के लिए रिलेट कराइए कि इंपॉर्टेंट आयरलैंड में प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट क्या करेगा, आर से राज्यसभा के मेंबर को नॉमिनेट करेगा जो बारह मेंबर्स होते हैं। दूसरा है ई एल, ई एल का मतलब है इलेक्शन, खुद के प्रेसिडेंट के इलेक्शन। ठीक है, और तीसरा है डी, डी पी एस पी यानी कि directive principles of state policy. ठीक है, ये तीन चीज़ें आपको ये सीधी सीधी याद हो रही है आयरलैंड के नाम से, बस आपको ये याद करना है कि ये प्रेसिडेंट से रिलेट करेगा। ठीक, फिर अब आगे बढ़ते हैं, कनाडा की बात करते हैं। कनाडा से जो है हमने तीन फीचर्स लिए हैं कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से। पहला है distribution of powers between the central and state government, यानी कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में जो पावर्स होती हैं उनके बीच शक्तियों का वितरण, ठीक। उसके बाद है quasi federal form of government, एक तरह की अर्ध संघीय ढांचा है ये। और residual powers with the centre, केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियाँ या फिर विशेष शक्तियाँ। आपको पता ही है जो केंद्र की जो सरकार है उसके पास ज़्यादा वो होती हैं, पावर्स होती हैं, तो ये वो बात हो रही है। तो अब इसको याद करा दूँ मैं, तो डिस्ट्रीब्यूटिव पावर्स कनाडा को आपने याद करना है, कनाडा से सी ए एन है, आपको बनाना है सी ई एन, सेंट्रल की बात होगी इधर, ठीक है। जब भी सेंट्रल का कुछ पूछा जाए, कोई भी फीचर पूछा जाए, तो आपने कनाडा से रिलेट कराना है इसे, ठीक है। कनाडा में सी ए एन आता है, आपको सी ई एन करना है, और सी ई एन से क्या बनता है, सेंट्रल बनता है, ठीक है। जब भी सेंट्रल की बात आए आपको पता चल जाएगा कि डिस्ट्रीब्यूटिव पावर्स, केंद्र और राज्य के बीच की जो शक्तियाँ होती हैं उनका वितरण, ठीक है, ये पहला याद हो गया होगा। दूसरा आपको कनाडा से ये इंपॉर्टेंट है, quasi federal form of government, ये याद रखना है। कनाडा से ही आवाज़ आ रही है कासी का का, तो ऐसे कुछ करके याद करिए आप इसे। और तीसरा है residual powers of the with the centre, तो यहाँ भी सेंटर की बात हो रही है तो कनाडा, ठीक है। कनाडा से आपको याद क्या करना है, सेंटर याद करना है, जिससे आपको ये दो फीचर और कासी फेडरल भी याद हो जाएगा, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं हम यूएसए की बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अमेरिका। इससे हमने सात फीचर्स लिए हैं यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन से, और वो क्या क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ। रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन, लिखित जो संविधान है वो, प्रियम्बल, ठीक है, वहाँ पे प्रियम्बल की लैंग्वेज थी, मैंने पहले आपको बताया था ना ऑस्ट्रेलिया, तो वहाँ पे प्रियम्बल की लैंग्वेज थी, यहाँ पे प्रियम्बल लिया हुआ है। उसके बाद है सुप्रीम कोर्ट, फिर है Fundamental rights, फिर है impeachment of president, vice president of ex officio, chairman of Rajya Sabha, removal of supreme court and high court जजेस। ये सात फीचर्स हैं, हिंदी में मैं आपको बता देता हूँ पहले। लिखित संविधान, प्रस्तावना, उच्चतम न्यायालय, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति का महाभियोग, और क्या है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होंगे, ठीक है, और उच्चतम और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाना। ये सारे फीचर्स हमने यूएसए से लिए हैं। याद करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। एक पहले तो मैं ट्रिक लिख के देता हूँ आपको कि writing preamble was super fun, ठीक। तो राइटिंग प्रियम्बल, लिखना प्रियम्बल जो था, राइटिंग बना रिटर्न से, प्रियम्बल बना प्रियम्बल यहाँ पर, सुपर बना है सुप्रीम से, और Fundamental rights जो हैं वो फन के लिए बन गई। तो चार फीचर्स तो आपको इस ट्रिक से याद हो जाएंगे कि प्रियम्बल को लिखना बहुत मज़ेदार था, ठीक है, ये ट्रिक याद कर लीजिए। उसके बाद चार लोगों की बात हो रही है, प्रेसिडेंट की हो रही है, वाइस प्रेसिडेंट की हो रही है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की बात हो रही है, ठीक है। एक ये ट्रिक याद रखिए। उसके बाद जो है सबसे बड़ा जो हेड होता है कंट्री का उसका नाम याद रखिए, उसके बाद उस वाइस प्रेसिडेंट का नाम रखिए, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जजेस के जो ये पोस्ट होती हैं इनके नाम याद रखने हैं। पहले आपको यूएसए से ये ट्रिक याद रखनी है और उसके बाद चार लोगों की पोस्ट जो होती है, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज। ऐसे याद रखोगे तो आपको यूएसए से लिए हुए जो फीचर्स हैं constitution में वो याद हो जाएंगे। ठीक, तो अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो लास्ट जो कंट्री है वो है ब्रिटेन। इसके बारे में बात करते हैं। इन्हीं का राज था भारत पर आज़ादी से पहले। तो आपको मैं बता दूं कि जो पार्लियामेंट्री फीचर्स हैं वो ब्रिटेन के constitution से लिए गए हैं indian constitution में। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि जैसे आयरलैंड को हमने रिलेट कराया था प्रेसिडेंट से और कनाडा को सेंट्रल से, तो आप बता सकते हैं ब्रिटेन को आप रिलेट कराइए पार्लियामेंट से, क्योंकि जो इसके मैक्सिमम फीचर्स हैं वो पार्लियामेंट से रिलेट करते हैं। दूसरा एक और तरीका है, आपको ब्रिटेन को जो बनाना है वो ब्रेन बनाना है। ब्रेन यानी कि दिमाग से आप रिलेट कराइए, ठीक है। ब्रिटेन से एक वर्ड बन रहा है ब्रेन, ठीक है। और जो दिमाग वाले व्यक्ति होते हैं, जो पढ़ाई में दिमाग लगाते हैं ज़्यादा, उनको मिलती है साइंस। साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स होती है ना, उसमें मिलती है साइंस। और साइंस को तीन भागों में डिवाइड करा होता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो में, ठीक है। तो ब्रेन बना, ब्रेन से बना पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। तो ब्रेन पी ये रहा, सी ये रहा और बी ये रहा, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, जिससे आपको तीन फीचर याद होने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। जैसे जैसे कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, सरकार का संसदीय स्वरूप। उसके बाद है बा बाई कैमरल पार्लियामेंट, जिसे बोलते हैं द्विसदनीय संसद। और तीसरा है कैबिनेट सिस्टम ऑफ मिनिस्टर्स, मंत्रियों की कैबिनेट प्रणाली। ये तीन फीचर पीसीबी हो गया और ये लिए हैं हमने ब्रेन से यानी कि ब्रिटेन से। ये तीन याद हो गए आपको। चौथा है लोक लोकसभा के जो स्पीकर है, ठीक है, ये फीचर स्पीकर ऑफ लोकसभा। और उसके बाद है लास्ट सिंगल सिटीजनशिप यानी कि एकल नागरिकता, मतलब किसी भी स्टेट का कोई व्यक्ति हो वो भारत का नागरिक कहलाएगा, ठीक है। कहीं का भी भारत में किसी भी स्टेट का या फिर यूटी का जो व्यक्ति होगा वो भारत का नागरिक कहलाएगा, सिंगल सिटीजनशिप बोलते हैं उसे, ठीक है। तो इसको याद करने का तरीका कुछ ऐसा है, पीसीबी तो आपको याद हो गया होगा। दूसरा है लोकसभा की बात सिर्फ ब्रिटेन के जो constitution में है वहाँ से ली गई है। अभी मैंने पीछे आपको राज्यसभा के बारे में बात करी है पर लोकसभा के बारे में नहीं करी, तो लोकसभा आ गया, ठीक है, लोकसभा ब्रिटेन में आ गया और सिंगल सिटीजनशिप, ठीक है। तो ब्रिटेन से ये पांच फीचर्स लिए गए हैं भारत के constitution में, संविधान में, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है, आपको ये क्वेश्चंस पूछ लिए जा सकते हैं एग्जाम में और मैं आशा करता हूँ आपको इस तरीके से ये याद हो गए होंगे। अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही आपको ये वीडियो कैसी लगी वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और Seekh Vidya यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.